हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? Welcome to the important question series for Sainik, Navodaya and RMS। तो अभी इस क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपने बैच के बारे में बता दूं। फौजी बैच हमने लॉन्च किया है। अगर आपका सपना है Sainik School में एडमिशन लेना या RMS में एडमिशन लेना, तो ये बैच आपको बहुत ज्यादा फायदा दे सकता है, क्योंकि इसमें आपकी recording lectures, special recording lectures के साथ साथ लाइव क्लासेस हैं। मैं और shresth sir आपको मॉनिटर करेंगे साल भर कि आप पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो। हम पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे आपकी पढ़ाई की। Periodic test, monthly test, sample paper, exercise, level wise questions, सब कुछ इस बैच में होने वाला है। अगर आप चाहते हो इस बैच की ज्यादा जानकारी लेना तो आप नीचे जो एक लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन में, उसमें जा करके कंप्लीट इंट्रोडक्शन या कंप्लीट डिटेल अबाउट फौजी बैच देख सकते हो। मैं पिछले छह साल से पढ़ा रहा हूं और इंडिया के सबसे बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में श्री चैतन्य, रेजोनेंस, आपका कैटलाइजर, अनअकैडमिक, सब जगह मैंने पढ़ाया है। तो मेरे को एक्चुअल में पता है कि किस तरीके से पढ़ाना है, क्योंकि मैंने हर टाइप के बच्चों को पढ़ाया है, हर जगह के बच्चों को पढ़ाया है। तो वो पूरा एक्सपीरियंस छह साल का, shresth sir खुद Sainik School से पास आउट है, उनका चार साल का एक्सपीरियंस, हम ये पूरा एक्सपीरियंस यहाँ आपको फौजी बैच में देने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप हमसे बात करना चाहते हैं तो आप ये Telegram Group ज्वाइन कर सकते हो या आप हमें कॉल कर सकते हो इस नंबर पे nine triple one four one zero seven eight one. आप इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हो या Telegram Group ज्वाइन कर सकते हो अगर आपका कोई भी डाउट है तो वहां पर भेजने के लिए। चलो जल्दी से क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपन। The ratio between two numbers is twelve is to thirteen. ठीक है भैया, किसी दो नंबर का जो ratio है वो twelve is to thirteen. If each number is reduced by twenty, अगर दोनों नंबर को ट्वेंटी से रिड्यूस कर दें तो जो ratio बन जाएगा वो बन जाएगा टू is to three. तो आपको वो दो नंबर बताने हैं। सबसे पहले मैंने आपको क्या मान बताया था, जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस आए बस क्या मानना है, दोनों का ratio twelve is to thirteen है तो एक नंबर क्या हो गया, एक नंबर आ गया हो गया आपका ट्वेल्व एक्स और दूसरा नंबर क्या हो गया आपका थर्टीन एक्स। क्लियर? क्योंकि उन दोनों का ratio करोगे तो एक्स और एक्स कट जाएगा, ट्वेल्व is to thirteen ही आएगा, है ना। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन हो कि किसी दो नंबर का ratio कुछ भी दिया है तो दोनों को किसी मान लेना कि वो जो कॉमन डिवाइजर है दोनों में, दोनों में जो कॉमन फैक्टर है वो है एक्स, ठीक है, जो कट गया, तो दोनों का कॉमन फैक्टर अगर आपने एक्स मान लिया तो एक नंबर बन गया ट्वेल्व एक्स और दूसरा नंबर हो गया थर्टीन एक्स। ठीक है क्या? सबसे पहले देखो आपका ये ratio एंड प्रोपोर्शन का क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन पढ़ते के साथ सबसे पहले ये एनालाइज करो आप लोग कि कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है, तो, तो पता चल गया ratio एंड प्रोपोर्शन। चलो भैया फिर ये तो पता है जब भी ratio दिया हो तो नंबर कैसे मानते हैं। अब आपको क्या बोला कि इसी ratio में अगर दोनों नंबर को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को बीस से माइनस कर दें, मैं नहीं बोल रहा हूं, कौन बोल रहा है, question. If each number is reduced by twenty, अगर ईच नंबर ऊपर और नीचे दोनों नंबर को अपन ने किससे रिड्यूस कर दिया, ट्वेंटी से, तो यही ratio क्या बन जाएगा, टू बाई थ्री। खत्म। इतना ही सिंपल था भैया, इतना ही सिंपल था बस कि उसी में ऊपर नीचे अगर अपन ने ट्वेंटी से माइनस कर दिया तो ratio क्या बन गया, टू is to three. तो अपन को नंबर बताने हैं, तो नंबर बताने के लिए अपन को वही कॉमन फैक्टर चाहिए एक्स, तो बस अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा three, thirty six x minus three two जा six, sixty is equal to two, इससे पूरे से मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। तो थ्री टू जा सिक्स, टू थ्री, थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा two x minus two two जा फोर, फोर्टी, ठीक है। तो इसको इधर ले आता हूं और इसको उधर। देखो यहां ये प्लस में है, उधर जाएगा तो माइनस में, तो थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी सिक्स बन जाएगा, thirty six x minus twenty six x is equal to, ये माइनस फोर्टी था, उधर वो माइनस सिक्सटी है, ये इधर आएगा तो प्लस सिक्सटी बन जाएगा, प्लस सिक्सटी, तो सिक्सटी माइनस फोर्टी इज ट्वेंटी और वहां thirty six minus twenty six is ten, तो यहां पर आपका आंसर आ गया टेन एक्स इज ट्वेंटी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी बाई टेन, जीरो ने जीरो को मार दिया, आंसर इज टू, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई टू, तो दोनों नंबर कितने हो जाएंगे, एक हो जाएगा ट्वेल्व इंटू टू और एक हो जाएगा थर्टीन इंटू टू। तो एक number will be your one number will be twelve into two, two two जा फोर, ट्वेंटी फोर, और एक नंबर हो जाएगा थर्टीन इंटू टू, तो थर्टी सिक्स। तो दोनों नंबर निकालने बोला था, ठीक है। दो चीजों का जब भी ratio दिया हो, मान लो अगर आपको ratio दिया हुआ है थ्री इज टू सेवन, तो आप मान लेना एक नंबर है थ्री एक्स, दूसरा नंबर है सेवन एक्स। बात समझ में आई? इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं। अब उन दोनों में ट्वेंटी को माइनस किया तो नया ratio क्या बन गया, two is to three. Simple, cross multiply किया और अपन ने सॉल्व किया, इस माइनस को इधर भेजा तो प्लस, इसको उधर भेजा तो माइनस, ठीक है। सॉल्व किया तो ten x is equal to twenty, तो x is equal to two. अब एक्स टू आ गया, लेकिन अपन को निकालना क्या था, नंबर। तो एक नंबर अपन ने क्या माना था ट्वेल्व एक्स और एक क्या माना था थर्टीन एक्स, तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, थर्टीन टू जा थर्टी सिक्स। समझ में आ गया? तो क्वेश्चन को देखो, अच्छा कौन सा चैप्टर का है, यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट पढ़े थे, और सिंपल कॉन्सेप्ट लगाओ बन जाएगा। सबसे पहले ये सोचो क्वेश्चन दिया है तो मतलब बनने वाला है, है ना, तो कहीं ना कहीं दिमाग लगाओगे तो बनेगा। क्लियर? चलो अगर समझ में आ गया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। अगर आपके कुछ भी डाउट्स हैं तो आप Telegram Group जरूर ज्वाइन करना और वहां पर मेरे को डाउट भेजना। और अगर आपने अभी तक फौजी बैच का कंप्लीट डिटेल वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसे अभी जाकर के देखो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, ठीक है। चलो आपसे मिलूंगा फिर अगले डाउट में या अगले आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।